डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। यह वीडियो है 25 March 2022 शुक्रवार यानी कि फ्राइडे के दैनिक राशिफल के बारे में। ये एक बहुत ही सामान्य सा ज्योतिष विश्लेषण होता है। आपकी गाइडेंस के लिए राशिफल दिया जाता है और आपकी सुविधा के लिए यह राशिफल एक दिन पहले दिया जाता है। क्या उपाय करना होगा जिससे दिन की सकारात्मकता बनी रहे, हर बार की तरह वीडियो के अंत में आपको प्राप्त हो जाएगा। राशिफल पर चलेंगे, लेकिन एक बार उससे पहले पंचांग पर भी नजर डाल लेते हैं। 25 March 2022 का पंचांग इस तरह से है। तिथि रहेगी अष्टमी, नक्षत्र रहेगा मूल, योग रहेगा वरियण, करण रहेगा बालव और वार रहेगा शुक्रवार। कृष्ण पक्ष चल रहा है। सूर्य देवता 6:20 AM पर उदय होंगे, अस्त होंगे 6:36 PM पर। चंद्रमा धनु राशि में रहेंगे, नक्षत्र रहेगा मूल और सूर्य देवता मीन राशि में रहेंगे, उनका नक्षत्र रहेगा उत्तर भाद्रपद। कुछ विशेष मुहूर्तों की बात कर लेते हैं। ब्रह्म मुहूर्त का समय है 4:46 AM से 5:33 AM। Abhijit मुहूर्त का समय है 12:04 PM से 12:53 PM और अमृतकाल 10:05 AM से 11:36 AM तक। कुछ अशुभ मुहूर्तों की भी बात कर लेते हैं। राहु काल 10:56 AM से 12:28 PM तक और गुलिक काल 7:52 AM से 9:24 AM। इन दोनों ही अशुभ मुहूर्तों में यदि घर से निकलना है तो भैरव चालीसा या फिर काली चालीसा का दो दो बार पाठ करके ही आपको घर से निकलना है। तो ये था पंचांग। अब चलेंगे राशिफल पर, शुरुआत करेंगे मेष के साथ। मेष राशि के जातकों से कहूँगा कि जो लोग आपको रेगुलरली धोखा देते हैं फिर भी आप उनके साथ किसी ना किसी तरह से अभी जुड़े हुए हैं। अब इसका क्या कारण है, एक इमोशनल बॉन्डिंग है या क्या प्रॉब्लम है, वो आपको देखना पड़ेगा। लेकिन जो लोग आपको धोखा दे रहे हैं कंसिस्टेंटली, थोड़ा उनसे दूर रहने का प्रयास कीजिए। ऐसा नहीं है कि जो आपको लगता है ज़िंदगी में आपके साथ होना चाहिए वही बेस्ट हो। हो सकता है किस्मत ने आपके लिए कुछ और अच्छा सोच कर रखा हो। तो कभी-कभी जब डिज़ायर्स पूरे नहीं होते, इच्छाएं पूरी नहीं होती, तो हो सकता है विधाता ने आपके लिए उससे कुछ बेटर लिखा हो। इस चीज़ को यदि ध्यान में रखेंगे तो थोड़ी आपके अंदर पॉजिटिविटी आएगी, क्योंकि ऐसा दिख रहा है कि रिसेंटली कुछ इच्छाएं पूरी नहीं हुई हैं जिसके कारण थोड़ी सी आपके अंदर नकारात्मकता आ गई है।
अपने सपनों के बारे में सोचना कुछ बुरी नहीं, बुरी बात नहीं है, लेकिन उसके कारण बाकी सब चीज़ों को भूल जाना ये थोड़ा नकारात्मक आपके लिए दिख रहा है। आज इन्वेस्टमेंट के लिए अच्छा दिन है, इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, लेकिन किसी पे ज़्यादा आज विश्वास मत कीजिएगा, क्योंकि आज आपके साथ विश्वासघात हो सकता है। तो भले ही आपके कोई कितना भी क्लोज हो, ज़्यादा किसी के साथ विश्वास या ज़्यादा किसी पर आपने विश्वास नहीं करना। अपनी लाइफ को बेटर करने का प्रयास कीजिए, अपनी पर्सनल लाइफ को, प्रोफेशनल लाइफ को, उस पर फोकस कीजिए, बाकी सब अपने आप ठीक हो जाएगा। जैसा मैं कह चुका हूँ, इन्वेस्टमेंट के लिए आज का आज का दिन बहुत अच्छा है। किसी भी चीज़ में आज इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो उस, वो आपके लिए फलदायक होगी। दिन के अंतिम भाग में रात के आसपास थोड़ा सा तनावपूर्ण माहौल रहेगा आपकी पर्सनल लाइफ में। एक बार मन में ज़रूर आएगा कि ये सब चीज़ों को छोड़ छाड़ कर कहीं दूर भाग जाऊं। दिन ठीक ठाक है, बस यही कहूँगा कि जो लोग आपके लिए नकारात्मक हैं उनसे जल्दी से जल्दी अपनी लाइफ में आप छुटकारा पा लीजिए। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं दिन अच्छा है। कॉरपोरेट सेक्टर में काम करते हैं तो दिन बहुत अच्छा रहेगा। कुछ नया करने का यदि प्रयास करेंगे आज, कुछ नया सोचने का प्रयास करेंगे करियर को लेकर, तो कोई बहुत अच्छा आइडिया आपको आ सकता है। बिजनेस के हिसाब से दिन अच्छा है। एजुकेशन संबंधित कुछ भी आपका बिजनेस है तो आज का दिन लाभकारी है। लव लाइफ की बात करें तो थोड़े चैलेंजेस आ रहे हैं अभी, थोड़े ऑब्स्ट्रक्शंस आ रहे हैं, लेकिन यदि आपका रिलेशनशिप सही है, अच्छा है, रियल है, तो ये सारे रिलेशनशिप, ये सारी प्रॉब्लम्स जो आ रही हैं रिलेशनशिप में, ये समय के साथ अपने आप दूर हो जाएंगी। लेकिन एक तरह से अभी टेस्ट भी चल रहा है आपके रिलेशनशिप का। यदि आपका रिलेशनशिप सच्चा नहीं है तो हो सकता है ये जो छोटी-छोटी बातें हैं आगे चल के आपके रिलेशनशिप को ख़त्म भी कर दें। वैवाहिक जीवन के हिसाब से दिन अच्छा है। जिनकी रिसेंटली मैरिज हुई है आज का दिन उनके लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि आपको अपने लाइफ पार्टनर को बेहतर समझने का, बेहतर जानने का मौका मिल सकता है। स्टूडेंट्स के लिए भी यही कहूँगा जो मैंने शुरू में कहा था कि ऐसे लोग जो आपकी लाइफ में वैल्यू ऐड नहीं करते, जो नकारात्मक करते हैं आपको, उनको अपनी लाइफ से थोड़ा दूर करने का प्रयास कीजिए। सेहत के हिसाब से स्लीप डिसऑर्डर्स तंग करेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से 10वां स्थान और 8वां स्थान अत्यंत बली है। करियर में कुछ पॉजिटिव चेंजेस आज आ सकते हैं। शुभ अंक है आपका 5, शुभ कलर है आपका ब्राउन, भाग्य प्रतिशत है 70%। चलते हैं टॉरस यानी कि वृषभ की तरफ। कोई प्रॉब्लम आ रही है लाइफ में उसको किसी के साथ डिस्कस कीजिए, क्योंकि अभी लग रहा है कि आप अकेले उस चीज़ को हैंडल नहीं कर सकते। यदि पैसों से संबंधित कोई प्रॉब्लम है तो किसी से हेल्प लेने का प्रयास कीजिए, क्योंकि शायद आपका कोई काम अटक रहा है पैसों के कारण और यदि आप वो पूरा नहीं कर पा रहे तो आगे चलकर आपको ही लॉस होगा। तो यदि इस समय में किसी से सहायता मांग सकते हैं तो हो सकता है आपका काम भी बन जाए और आने वाले समय में आप उस व्यक्ति को अपना पैसा आराम से चुका भी सकते हैं। आज कोई निर्णय यदि आपको लेना है तो बहुत सोच समझ के लीजिएगा, क्योंकि गलत निर्णय यदि आज लिया तो थोड़ा सा नकारात्मक आपको लॉन्ग टर्म के लिए भुगतना पड़ सकता है। सेहत का आज ध्यान दीजिएगा, क्योंकि दिख रहा है कि सेहत आपकी अचानक से बिगड़ सकती है, उसके बारे में बात करेंगे। आप पिछले कुछ दिनों से भाग्य पर ज़्यादा डिपेंडेंट हो गए हैं, ऐसा कह रहे हैं कि भाग्य में होगा तो मिलेगा, नहीं होगा तो नहीं मिलेगा। देखिए, भाग्य तभी साथ देता है जब आप कर्म करते हैं, तो थोड़ा इस मानसिकता से निकलने का प्रयास कीजिए। इन्वेस्टमेंट के लिए आज का दिन अच्छा नहीं है, क्योंकि हो सकता है आपसे कोई गलती हो जाए। दिन के अंतिम भाग में गुस्सा बहुत रहेगा और उसके कारण अपनी ही सेहत पर नुकसान आप पहुंचाएंगे। करियर के हिसाब से, करियर में यदि आगे बढ़ना चाहते हैं तो आज बैठ के सोचिएगा कि वो क्या चीज़ें हैं, क्या फैक्टर्स हैं जो आपको आगे बढ़ने से रोक रहे हैं। बिजनेस के हिसाब से दिन अच्छा है, डिटर्मिनेशन का लेवल अच्छा रहेगा। यदि आप गोल्ड से संबंधित या मेटल से संबंधित कुछ बिजनेस करते हैं, अच्छा दिन है। लव लाइफ की बात करें तो जैसा भी आपका रिलेशनशिप है, यदि आप चाहते हैं कि वो सुचारू रूप से चले तो उससे सेटिस्फाई रहने की कोशिश कीजिए। ऐसा दिख रहा है पिछले कुछ दिनों से खुश नहीं है, दूसरे के, दूसरों के रिलेशनशिप से अपने रिलेशनशिप को कंपेयर कर रहे हैं, जिसके कारण खुद ही अपने रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स को इनवाइट, इनविटेशंस दे रहे हैं। वैवाहिक जीवन के हिसाब से दिन ठीक ठाक है, लेकिन आपकी इच्छाएं बहुत रहेंगी, एनर्जी बहुत रहेगी। यदि आपकी, आपके लाइफ पार्टनर की एनर्जी मैच नहीं करती तो थोड़ा सा अपने ऊपर विराम लगा लीजिएगा। स्टूडेंट्स के लिए दिन अच्छा नहीं है, थोड़े इमोशनल रहेंगे। इमोशनल रहेंगे मतलब कि आप थोड़े से उदास रहेंगे, शायद होम सिक फील कर रहे हैं, या हो सकता है आपको कहीं से सपोर्ट नहीं मिल रहा, इसके कारण पढ़ाई पर ज़्यादा ध्यान नहीं लगेगा। सेहत के हिसाब से हाई बीपी की प्रॉब्लम तंग कर सकती है। आज अपनी सेहत का आपको खास ध्यान ज़रूर देना है। सर्वाष्टक के हिसाब से भाग्य स्थान और सातवां स्थान अत्यंत बली है। देश से बाहर जाने का यदि प्रयास कर रहे हैं तो आज कोई अच्छी खबर आपको प्राप्त हो सकती है। शुभ अंक है छः, शुभ कलर है ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। चलते हैं जेमिनाई यानी कि मिथुन की तरफ। आज का दिन आपके लिए अच्छा दिख रहा है, कुछ ना कुछ नया होता हुआ दिख रहा है आज लाइफ में, और रिसेंटली भी कुछ चेंजेस आ रहे होंगे। सोशल लाइफ थोड़ी इंप्रूव हो रही है और आपको करनी भी चाहिए।
ऐसा दिख रहा है कि अभी आपको एक दोस्त की ज़रूरत है। आपके दोस्त होंगे लेकिन शायद या तो उनसे दूरियां आ गई हैं या पहले जैसी बात नहीं हो पाती, इसीलिए जो इमोशनल हैप्पीनेस है, जो इमोशनल क्वोशंट होता है, उसमें थोड़ी कमी आ गई है। मैं यही आपको सुझाव दूंगा कि अपने दोस्तों के टच में रहिए, उनसे बातचीत कीजिए और जो भी मन में आता है, जो आपको लगता है किसी के साथ शेयर करना चाहिए, तो अपने किसी दोस्त के साथ शेयर कीजिए, आपको अच्छा लगेगा। कोई बड़ा निर्णय लेने जा रहे हैं लाइफ में तो उसके बारे में और रिसर्च कीजिए, और जानिए और नॉलेज गेन कीजिए उस चीज़ के बारे में, तो अच्छा रहेगा। क्योंकि ऐसा दिख रहा है कि हाँ, निर्णय जो आप लेना चाह रहे हैं बहुत महत्वपूर्ण है, लेकिन अभी आपको उसके बारे में पूरी नॉलेज नहीं है। इच्छाएं बदलती जा रही हैं रोज़, कल कुछ और पाना चाहते थे, आज कुछ और, क्योंकि आपके राशि के स्वामी भी नीच के हो जाएंगे आज। तो कभी-कभी ऐसा होता है क्योंकि बुध बहुत तेज़ चलते हैं तो इच्छाएं भी बहुत तेज़ बदलती हैं। ऐसा आपके साथ आजकल हो रहा होगा, नेचुरल है, लेकिन थोड़ा धैर्य रखिएगा। इन्वेस्टमेंट के लिए आज का दिन ठीक-ठाक है, लेकिन रिसर्च करके ही कुछ इन्वेस्ट करना है, कहीं पे भी इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो। दिन के अंतिम भाग में कुछ ना कुछ पॉजिटिव आपको प्राप्त हो सकता है। दिन ओवरऑल आपका अच्छा है। <clears throat> करियर के हिसाब से क्रिएटिविटी लाइए अपने करियर में। यदि आगे बढ़ना चाहते हैं तो कुछ क्रिएटिव कीजिए, कुछ नया कीजिए, कुछ आउट ऑफ द बॉक्स कीजिए, तभी आगे बढ़ पाएंगे। बिजनेस की बात करें तो दिन अच्छा है, भाग्य का संपूर्ण साथ आज मिलता हुआ दिख रहा है। यदि आप इंटीरियर से जुड़ा या फिर फैशन इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ बिजनेस करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ पे चलते हैं। यदि रिलेशनशिप में प्रॉब्लम आ रही है तो आज थोड़ा समय निकालिएगा और एनालाइज कीजिएगा कि प्रॉब्लम कहाँ पे आ रही है। आपको सॉल्यूशन ज़रूर मिलेगा, लेकिन वो सॉल्यूशन आपको अपनी प्रॉब्लम को एनालाइज करने पर ही मिलेगा, क्योंकि आप लोगों से पूछ रहे हैं कि क्या प्रॉब्लम चल रही है, तुम्हें क्या लगता है, तुम्हें क्या लगता है, ऐसा नहीं है। ये उनके लिए कह रहा हूँ जिनके रिलेशनशिप में प्रॉब्लम आ रही है। खुद ही सेल्फ एनालाइज करेंगे तो आपको अपने प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा। वैवाहिक जीवन अच्छा है, इमोशनल कनेक्शन आज का बहुत अच्छा रहेगा। <clears throat> स्टूडेंट से यही कहूँगा, पुरानी बातों पे यदि आज ध्यान ध्यान गया तो पूरा दिन आपका वेस्ट हो जाएगा, तो ज़्यादा पुरानी चीज़ों पर फोकस ना करें। सेहत के हिसाब से लोअर बॉडी में पेन रहेगा। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका आठवां और छठा स्थान अत्यंत बली है। तो जैसा मैंने कहा था करियर में आपके क्योंकि इस समय कंपटीशन बहुत है तो थोड़ा क्रिएटिव होना पड़ेगा, तभी आपको अच्छे मौके मिलेंगे। शुभ अंक है आपका आठ, शुभ कलर है पिंक, भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी फाइव परसेंट। चलते हैं कैंसर यानी कि कर्क की तरफ। आपसे मैं यही चीज़ कहूँगा कि लॉन्ग टर्म प्लानिंग करिए, लेकिन साथ में धैर्य भी रखिए। ऐसा लग रहा है कि प्लानिंग करते हैं और उसकी शुरुआत में ही यदि चीज़ें आपके हिसाब से नहीं जाती तो थोड़े से विचलित हो जाते हैं। धैर्य रखिए, समय अच्छा आ रहा है आपके लिए। कुछ अच्छा कर रहे हैं पर्सनल लाइफ में, प्रोफेशनल लाइफ में, तो उससे खुश रहने की कोशिश कीजिए। ऐसा दिखता है कि कुछ अच्छा हो भी जाता है तो भी वो आपको ज़्यादा प्रसन्न नहीं कर पाता। थोड़ा सा इस अपने भाव में परिवर्तन करने का प्रयास कीजिए। अप्स एंड डाउन्स को एम्ब्रेस कीजिए, मतलब कि उनको एक्सेप्ट कीजिए। अप्स एंड डाउन सबकी लाइफ में आते रहते हैं, आप कर भी लेते हैं उनको अच्छी तरह से एक्सेप्ट, उनको एज अ चैलेंज एक्सेप्ट कर लेते हैं, लेकिन ये चीज़ पिछले कुछ दिनों से आपको तंग कर रही है। कुछ नया स्टार्ट करने से पहले बहुत विचलित हो जाते हैं, पहले ही सोचने लग जाते हैं कि ये करूं ना करूं, इसमें कुछ हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, ये अच्छा होगा या नहीं हो पाएगा। इस भाव से थोड़ा निकलने का प्रयास कीजिए, थोड़ा स्पिरिचुअलिटी की तरफ जाना शुरू कर दीजिए, क्योंकि आपके <clears throat> भाग्य स्थान में बृहस्पति आने वाले हैं और आप स्पिरिचुअलिटी की तरफ जाएंगे क्योंकि आपका धर्म त्रिकोण बहुत एक्टिव हो जाएगा, तो जितना स्पिरिचुअलिटी की तरफ जाएंगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। सौम्यता है आपके व्यवहार में, आप सबका भला चाहते हैं, लेकिन उसका किसी को नाजायज़ फ़ायदा मत उठाने दीजिए। आज का दिन इन्वेस्टमेंट के लिए ज़्यादा अच्छा नहीं है। दिन के अंतिम भाग में इमोशनली थोड़ा लो फील करेंगे। हो सकता है रिसेंटली किसी ने थोड़ा हर्ट किया हो, किसी की बातें चुभ गई हो, तो जब सोने जाएंगे तो शायद उन चीज़ों पर विचार करके थोड़ा नकारात्मक हो जाएंगे। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं, आज का दिन ठीक ठाक है, लेकिन यदि कुछ रिसेंटली अच्छा हो रहा है कार्य क्षेत्र में तो उस चीज़ को लेकर ईगोइस्टिक मत बनिएगा, अहम मत आने दीजिएगा अपने अंदर, वरना वही आपके पतन का कारण भी बन सकता है। बिजनेस के हिसाब से दिन अच्छा है। फूड इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ काम करते हैं तो दिन अच्छा रहेगा, लेकिन किसी को अपने इनोसेंस का फ़ायदा मत उठाने दें। लव लाइफ के हिसाब से बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं आजकल रिलेशनशिप को लेकर, पार्टनर को लेकर, थोड़ा सोचना कम कीजिए, चीज़ें अपने आप ठीक होने लग जाएंगी। वैवाहिक जीवन की बात करें तो यदि आपके लाइफ पार्टनर किसी प्रॉब्लम में है और आपने उनको अकेला छोड़ दिया है तो ये गलत कर रहे हैं। देखिए कि कहीं उनको कोई प्रॉब्लम सता तो नहीं रही। अपने लाइफ पार्टनर होने का कर्तव्य निभाइए। स्टूडेंट से यही कहूँगा कि आज थोड़ा टाइम मेडिटेशन को ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि ऐसा दिख रहा है आपका फोकस पूरा हट चुका है। सेहत के हिसाब से स्लीप डिसऑर्डर्स तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका पांचवा और सातवां स्थान अत्यंत बली है। अपनी क्रिएटिविटी को एक नया रास्ता दिखाने का प्रयास कीजिए। शुभ अंक है आपका वन, शुभ कलर है ब्राउन, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। चलते हैं लियो यानी कि सिंह की तरफ। दिन आज का अच्छा दिख रहा है आपके लिए, कुछ अच्छा हो सकता है आज। कहीं ना कहीं से इच्छा पूर्ति, इच्छा प्राप्ति के योग बन सकते हैं, क्योंकि नवामसा में वैसे योग बने हुए हैं।
आप बहुत कुछ करना चाह रहे हैं इस समय, लेकिन कोई डायरेक्शन नहीं है लाइफ में। ठीक है, कभी-कभी ऐसा मौका आता है कि मैं ये भी कर लूँ, वो भी कर लूँ, और कुछ ऐसा ही समय आपके साथ आ रहा है। बहुत कुछ करना चाह रहे हैं लेकिन डायरेक्शन नहीं है, इसके कारण कुछ अचीव नहीं कर पा रहे ढंग का। अचीवमेंट तो हो रही है लेकिन अपने पोटेंशियल के हिसाब से नहीं कर पा रहे। तो अपना फोकस लाइए, एक डायरेक्शन पकड़ के आगे बढ़िए तो आपके लिए अच्छा रहेगा। कुछ नया करना चाहते हैं तो लोगों से राय लें, राय मशवरा करें। निर्णय तो आपका ही होगा, लेकिन पहले लोगों से अगर कंसल्ट कर लेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आज लक्ष्मी योग बना हुआ है नवामसा में, तो हो सकता है पैसों से संबंधित कुछ अच्छी न्यूज़ आपको प्राप्त हो जाए। इन्वेस्टमेंट के लिए आज का दिन बहुत अच्छा तो नहीं कहूँगा, सोच समझ के कीजिएगा, बहुत पॉजिटिव दिन नहीं है इन्वेस्टमेंट के लिए। आज का दिन आधा घंटा एक घंटा सेल्फ एनालिसिस में ज़रूर बिताइएगा। देखिएगा कि पर्सनल लाइफ में जो प्रॉब्लम्स चल रही हैं उनको ठीक कैसे किया जा सकता है। दिन ओवरऑल अच्छा है, बस एक ही चीज़ कहूँगा, थोड़ा आपको फोकस और डायरेक्शन की ज़रूरत है अपनी लाइफ में। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं दिन अच्छा है। <clears throat> आज आपको लीडरशिप क्वालिटी दिखाने का, इंडिविजुअलिटी दिखाने का मौका मिल सकता है, और यदि ऐसा कोई भी मौका मिलता है उसको हाथ से जाने मत दीजिएगा। बिजनेस के हिसाब से भी आज का दिन बहुत अच्छा दिख रहा है, कुछ ना कुछ अच्छी खबर कहीं से आ सकती है। लव लाइफ की बात करें तो ऐसा दिख रहा है कि रिलेशनशिप में पैसों की बात बहुत हो रही है आजकल, जिसके कारण थोड़ी खटास आ गई है रिलेशनशिप में। थोड़ा इन चीज़ों से दूर रहेंगे। मैं जानता हूँ पैसा बहुत इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन यदि उसी पे सारा फोकस आपका जा रहा है तो रिलेशनशिप पे नकारात्मक असर ज़रूर पड़ेगा। वैवाहिक जीवन के हिसाब से आज का दिन बहुत अच्छा तो नहीं कहूँगा। ऐसा दिख रहा है बहुत लोगों का इन्वॉल्वमेंट हो गया है आपके वैवाहिक जीवन में, स्पेशली जिनकी अभी अभी शादी हुई है, और उसके कारण विवाह या कहिए वैवाहिक जीवन में अपने आप कुछ ऑब्स्ट्रक्शंस, कुछ ऑब्स्टेकल्स आ रहे हैं। स्टूडेंट्स से यही कहूँगा कि थोड़ी अपनी इच्छाओं पर आज कंट्रोल कर लीजिए, क्योंकि ऐसा दिख रहा है इच्छाएं बहुत हैं लेकिन उनको पूरा कैसा करना है ना तो उसके लिए अभी सही समय है, ना ही अभी आपके पास पर्याप्त नॉलेज है। तो इच्छाओं को थोड़ा कंट्रोल करके रखिएगा आज। सेहत के हिसाब से डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स तंग करेंगे। <clears throat> सर्वाष्टक के हिसाब से आपका चौथा स्थान और छठा स्थान अत्यंत बली है। यदि ड्राइविंग करते हैं तो थोड़ा सा आज ध्यानपूर्वक आपको जाना पड़ेगा।
शुभ अंक है आपका पाँच, शुभ कलर है आपका ब्राउन और भाग्य प्रतिशत है 75%। चलते हैं कन्या की तरफ। आज का दिन आपके लिए अच्छा दिख रहा है। नवामसा में लाभ प्राप्ति, इच्छा पूर्ति दोनों ही योग बने हुए हैं, तो कुछ ना कुछ अच्छा आज आपके साथ हो सकता है। कुछ ऐसा हो सकता है जिससे आपका मन भी प्रसन्न होगा और आपके घर वालों का भी, आपके आसपास के लोगों का भी मन प्रसन्न हो सकता है। ऐसा दिख रहा है कि कोई काम अटक रहा था या कोई इच्छा थी जो बहुत पुरानी हो गई थी, जिसके बारे में आप भूल ही गए थे, हो सकता है उस इच्छा के बारे में, उस रुके हुए काम के बारे में आपको कोई अच्छी न्यूज़ आज प्राप्त हो जाए। चीज़ों को थोड़ा एक्सेप्ट करना शुरू कर दीजिए। ऐसा दिख रहा है कि आप थोड़े रियलिटी से आजकल दूर रह रहे हैं, इमेजिनेशन की दुनिया में ज़्यादा है और जो स्टेप्स ले रहे हैं वो भी प्रैक्टिकलिटी से बहुत दूर हैं। थोड़ा इस चीज़ पे आपको काम करना पड़ेगा, वरना तो आपके लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आज का दिन ठीक है, लेकिन निर्णय बहुत सोच समझ के आपको लेना पड़ेगा। छोटा मोटा अमाउंट कर सकते हैं, बड़े अमाउंट के लिए आज का दिन इन्वेस्टमेंट के हिसाब से अच्छा नहीं है। यदि आपका गवर्नमेंट से संबंधित कुछ काम अटक रहा था तो आज संभावना है कि उस बारे में कुछ ना कुछ सकारात्मक, कुछ ना कुछ पॉजिटिव होगा। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं, दिन ठीक ठाक है, लेकिन फॉल्स कमिटमेंट मत कीजिएगा। अपने आप को बड़ा दिखाने के लिए कोई ऐसा काम एक्सेप्ट मत कर लीजिएगा जो आप ढंग से नहीं कर सकते, वरना प्रॉब्लम होगी। बिजनेस के हिसाब से अच्छा दिन है। एजुकेशन संबंधित कुछ बिजनेस है आपका तो लाभ होगा। लव लाइफ की बात करें तो यदि रिलेशनशिप में बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ रहे हैं तो आपको अब उस पर निर्णय लेना ही पड़ेगा, क्योंकि ऐसा दिख रहा है कि आप बातों को टाले जा रहे थे कि ठीक है इसके बारे में कल बात करेंगे, परसों बात करेंगे, लेकिन अब वो बात जो छोटी सी बात लग रही थी बहुत बड़ा आकार ले चुकी है और ज़्यादा आपने इसको और टाला तो लव लाइफ में बहुत प्रॉब्लम आएगी। वैवाहिक जीवन के हिसाब से दिन अच्छा नहीं दिख रहा, कोई ना कोई प्रॉब्लम आज वैवाहिक जीवन में आती हुई दिख रही है। धैर्य रखेंगे तो फिर भी दिन अच्छा रहेगा। स्टूडेंट्स के लिए दिन बहुत अच्छा है, कोई ना कोई पॉजिटिव न्यूज़ आज आपको प्राप्त हो सकती है। सेहत के हिसाब से एसिडिटी की प्रॉब्लम तंग करेगी। सर्वाष्टक के हिसाब से प्रथम स्थान और तृतीय स्थान अत्यंत बली है। थोड़ा अपने हॉबीज़ पर भी ध्यान देना शुरू कर दीजिए। और एक और चीज़ है, आज आपको यात्रा अचानक से करनी पड़ सकती है। सर्वाष्टक भी यही बता रहा है कि अचानक से आपको आज यात्रा करनी पड़ सकती है, जो थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम देगी। शुभ अंक है आपका नौ, शुभ कलर है पिंक, भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी परसेंट। चलते हैं लिब्रा यानी कि तुला की तरफ। किसी चीज़ को लेकर बहुत असमंजस की स्थिति में डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं। ऐसा दिख रहा है कि इस समय लाइफ दूसरों को खुश करने के लिए जी रहे हैं, निर्णय अपने दूसरों को खुश करने के लिए ले रहे हैं। ये गलत है, इस चीज़ से निकलने का प्रयास कीजिए, क्योंकि यदि हम दूसरों को ही खुश करते रह जाएंगे तो अपने आप कभी भी खुश नहीं रह पाएंगे। थोड़ा अपने इंट्यूशन पर, अपने इंसाइट्स पर भरोसा कीजिए। साथ ही मैं आपसे ये कहूँगा कि कोई भी एक्शन यदि बड़ा लेना चाहते हैं लाइफ में, थोड़ा सा उसके बारे में सोच विचार ज़्यादा कीजिए, उसको सीरियसली लीजिए। इन्वेस्टमेंट के लिए आज का दिन अच्छा नहीं है क्योंकि घाटा हो सकता है। साथ ही में पर्सनल लाइफ में भी कुछ प्रॉब्लम आज आपके आ सकती है, ईगो क्लैशेस हो सकते हैं, किसी से वाद विवाद हो सकता है। मेहनत कर रहे हैं किसी पर्टिकुलर चीज़ पर तो अपनी मेहनत को बरकरार रखिए, अपने एफर्ट्स पूरे रखिए, बहुत जल्दी आपको उससे रिलेटेड अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। एक बैलेंस ढूंढ रहे हैं आप अपनी लाइफ में बहुत समय से, लेकिन वो बैलेंस प्राप्त नहीं हो पा रहा। सोचिएगा कि क्या चीज़ है वो जो आपके लाइफ को स्टेबल होने से रोक रही है, उस चीज़ पे काम कीजिएगा। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं दिन अच्छा है। कॉरपोरेट सेक्टर में काम करते हैं, बड़ी कंपनी में किसी में काम करते हैं तो दिन बहुत अच्छा रहेगा। मैनेजमेंट का साथ मिलेगा, अच्छा दिन है। बिजनेस के हिसाब से भी दिन अत्यंत शुभ दिख रहा है। यदि आप घर को सजाने के सामान से जुड़ा कुछ काम करते हैं तो आज का दिन लाभकारी है। लव लाइफ पे चलते हैं। ऐसा दिख रहा है कि चीज़ें रुक रही हैं, थम रही हैं, कुछ डिसीजन लेना चाहते हैं वो रुक जाते हैं, रिलेशनशिप को आगे बढ़ाना चाहते हैं नहीं चल पाता, कुछ ना कुछ विघ्न आ जाते हैं। एक नया स्टेज हासिल करना चाहते हैं रिलेशनशिप में, लेकिन आगे नहीं बढ़ पाते, और ये चीज़ अब आपको बहुत तंग कर रही है। इस पे थोड़ा काम करने का प्रयास कीजिएगा। वैवाहिक जीवन आज का अच्छा दिख रहा है, अच्छा समय व्यतीत कर पाएंगे अपने लाइफ पार्टनर के साथ। स्टूडेंट से यही कहूँगा कि ओवर थिंकिंग से बचिए, क्योंकि ओवर थिंकिंग के कारण कुछ हासिल आप ढंग का नहीं कर पा रहे। सेहत के हिसाब से हार्मोनल डिसऑर्डर्स आपको तंग कर सकते हैं। सर्वाष्टक के हिसाब से दूसरा स्थान और चौथा स्थान अत्यंत बली है, तो हो सकता है घर की मरम्मत पर आज थोड़ा बहुत खर्चा हो जाए। शुभ अंक है आपका दो, शुभ कलर है वॉयलेट, भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी परसेंट। चलते हैं स्कॉर्पियो यानी कि वृश्चिक की तरफ। आगे बढ़ना चाह रहे हैं लेकिन थोड़ा सा संभल जाएं। ऐसा दिख रहा है कि बहुत आगे की सोच रहे हैं, लेकिन जो बीच में रास्ता है वो कैसे कवर करना है वो अभी आपको समझ नहीं आ रहा, या आपने उसके बारे में सोचा ही नहीं है।
आप रिजल्ट के बारे में सोच रहे हैं लेकिन जो प्रोसेस है वो अभी भी अनक्लियर है। तो कोई बड़ा निर्णय यदि लाइफ में लेना चाह रहे हैं तो थोड़ा संभल जाएं, थोड़ा सोच विचार कीजिए। विश्वास की कमी दिख रही है आजकल, इसीलिए कुछ अजीब सा व्यवहार आपका शायद हो गया है। आपके अंदर पूरे स्किल्स हैं लेकिन शायद उन उस टैलेंट को, स्किल्स को कहीं पे मान्यता नहीं मिलती, रिकग्निशन नहीं मिलता, जिसके कारण आप फ्रस्ट्रेटेड हैं। हो सकता है फैमिली लाइफ भी थोड़ी सी इस समय फ्रस्ट्रेटेड चल रही हो, इस कारण से थोड़ा सेल्फ कॉन्फिडेंस की कमी आ गई है। एक्शन कुछ लेना चाह रहे हैं लेकिन जैसा मैंने शुरू में ही कहा कि सोच रहे हैं कि मैं ये करूँगा तो मेरे को ये मिल जाएगा, लेकिन वो जो बीच का प्रोसेस है उसके बारे में नहीं सोचते कि क्या आप वो कर पाएंगे। तो थोड़ा सा लॉन्ग टर्म प्लानिंग के बारे में सोचिए, मैं मना नहीं कर रहा, लेकिन कुछ दिनों के लिए प्रेजेंट में रहने का प्रयास करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आज का दिन अच्छा है। ऐसा दिख रहा है कि कुछ दिनों से बहुत सेल्फिश हो गए हैं। मैं गलत नहीं कहता सेल्फिश होने को, अपने बारे में सोचना चाहिए, लेकिन पिछले कुछ दिनों से सिर्फ अपने बारे में ही सोच रहे हैं, अपनी फैमिली के बारे में, अपने रिलेशंस के बारे में बिल्कुल भी ध्यान नहीं जा रहा। हो सकता है कुछ लोग हों आपकी लाइफ में जिन्होंने आपकी हर चीज़ को ऑक्यूपाई कर लिया है, इसके कारण जो रियल में आपसे प्यार करते हैं उनके बारे में आप ज़्यादा नहीं सोच रहे। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं, दिन अच्छा है। आज कहीं ना कहीं से आपको कुछ ना कुछ प्रेरणा प्राप्त हो सकती है। यदि आप किसी इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ जॉब करते हैं तो आज का दिन अच्छा है। बिजनेस के हिसाब से आज का दिन बहुत ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि यदि आपको किसी चीज़ में प्रॉब्लम आ रही थी तो आज आप किसी से पूछते हैं उसके बारे में, कहीं से गाइडेंस लेने की कोशिश करते हैं तो गाइडेंस आपको प्राप्त हो जाएगी। लव लाइफ पे चलते हैं। ऐसा दिख रहा है कि मैं ये नहीं कह रहा कि झूठ बोल रहे हैं, लेकिन सच बहुत घुमा फिरा के बोल रहे हैं, आप भी आपके पार्टनर भी, और इसके कारण रिलेशनशिप में बहुत प्रॉब्लम्स आ रही हैं और आने वाले समय में भी आ सकती हैं। वैवाहिक जीवन आज का ठीक ठाक है, जल्दबाजी से बचें तो ठीक रहेगा, वरना कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। स्टूडेंट से यही कहूँगा कि थोड़ा रोमांस आदि से ध्यान हटाने की कोशिश कीजिए, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि इन चीज़ों में ध्यान बहुत जा रहा है। सही उम्र आएगी सब तब सब कर लीजिएगा, लेकिन इस समय थोड़ा स्टडी पर फोकस कीजिए। सेहत के हिसाब से चेस्ट संबंधित रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से प्रथम स्थान और तीसरा स्थान अत्यंत बली है। थोड़ा अपने कम्युनिकेशन पे भी आपको काम करना पड़ेगा। शुभ अंक है आपका आठ, शुभ कलर है ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी परसेंट।
बदलाव, कुछ सकारात्मक परिवर्तन आपकी लाइफ में आने वाला है और कुछ जो कठिनाइयाँ चल रही थी उनसे भी थोड़ा बहुत आप मुक्त हो सकते हैं। थोड़ा साहस लाइए अपनी लाइफ में। अभी सोच विचार बहुत कर रहे हैं, उसके कारण क्या होता है कि सोचते ही रह जाते हैं और ज़्यादा सोचने के कारण कॉन्फिडेंस की कमी हो जाती है, इसलिए जो एक्शन लेना चाहते हैं रियल में वो ले नहीं पाते। स्पेशली ये मैं आपके प्रोफेशनल लाइफ के लिए कह रहा हूँ कि बहुत ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, ज़्यादा विचार कर रहे हैं अपने प्रोफेशनल लाइफ को लेकर कि मैं ये भी कर सकता हूँ, ये भी कर सकती हूँ, लेकिन उसके कारण ओवर थिंकिंग कर देते हैं और फिर खुद ही कंफ्यूज होकर रह जाते हैं। इन्वेस्टमेंट के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है, इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अपनी पर्सनल ग्रोथ पे थोड़ा फोकस कीजिए, हर तरह से थोड़ा बढ़ने का कोशिश कीजिए, नॉलेज वाइज, हेल्थ वाइज, क्योंकि ऐसा दिख रहा है कि लोगों की चीज़ों में इतने इन्वॉल्व हैं कि अपने आप पर फोकस नहीं दे रहे। और कुंडली भी बता रही है, यही नवामसा देख रहा हूँ कि कुछ नया आज सीखने का प्रयास करेंगे आप तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं दिन अच्छा है, भाग्य का साथ मिलेगा। कंसल्टेशन से जुड़ा कुछ जॉब करते हैं तो आज का दिन अच्छा रहेगा। बिजनेस के हिसाब से थोड़ा साहस लाइए, अगर आगे बढ़ना चाहते हैं तो थोड़ा साहस लाना पड़ेगा। एनिमल प्रोडक्ट से जुड़ा कुछ बिजनेस है तो लाभ होगा। लव लाइफ के हिसाब से दिन ठीक ठाक है। ऐसा दिख रहा है कि यदि प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो घर के बड़ों का इन्वॉल्वमेंट, यानी यदि आपका रिलेशनशिप लॉन्ग टर्म है तब कह रहा हूँ तो, और आपके बारे में आपके घर वाले जानते हैं, लेकिन रिसेंटली यदि आपके रिलेशनशिप में प्रॉब्लम आ रही है तो घर के घर वालों के इन्वॉल्वमेंट से वो प्रॉब्लम बहुत हद तक दूर हो सकती है। वैवाहिक जीवन की बात करें तो दिन अच्छा है। जिनकी शादी अभी अभी हुई है अपने नए लाइफ पार्टनर के बारे में आज थोड़ी और इन्फॉर्मेशन गैदर करने की कोशिश कीजिएगा, उनको और जानने की कोशिश कीजिएगा। स्टूडेंट्स के लिए दिन अच्छा है, बुद्धिमत्ता का प्रयोग कर पाएंगे, क्रिएटिविटी आपकी अच्छी रहेगी। सेहत के हिसाब से सर से संबंधित रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से दसवां स्थान और सॉरी बारहवां स्थान और दूसरा स्थान अत्यंत बली है। आज खर्चे थोड़े आपके उम्मीद से ज़्यादा हो सकते हैं। शुभ अंक है आपका छः, शुभ कलर है ब्राउन, भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी परसेंट। चलते हैं कैप्रिकॉन यानी कि मकर की तरफ। आज का दिन आपके लिए ठीक ठाक दिख रहा है। एक चीज़ कहूँगा कि यदि किसी प्रॉब्लम में फंसे हुए हैं तो किसी से हेल्प मांग लीजिए। और बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आप ले रहे हैं अपने ऊपर, भले ही आपसे कोई बोलता नहीं है लेकिन हर चीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने ऊपर लेना चाहते हैं, फिर ढंग से कार्य कर नहीं पाते, उसके कारण खुद भी let down feel करते हैं और दूसरों की एक्सपेक्टेशंस पूरी नहीं हो पाती तो उनके साथ भी संबंध बिगड़ जाते हैं। तो उतनी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी लें जितना आप निभा सकते हैं। ज़्यादा किसी पे आज भरोसा मत कीजिएगा वरना प्रॉब्लम हो सकती है। और अपने व्यवहार में भी सौम्यता रखिएगा तो भी अच्छा रहेगा।
इन्वेस्टमेंट के लिए आज का दिन अच्छा है, लेकिन पूरा रिसर्च करके ही आपको कोई इन्वेस्टमेंट आज करनी चाहिए। किसी चीज़ को लेकर पर्सनल लाइफ में बहुत डाउट चल रहे हैं और वो चीज़ आपको बहुत परेशान कर रही है। ऐसा दिख रहा है कि आज दिन के मध्य भाग के बाद बहुत अनिश्चितता रहेगी लाइफ में, कई चीज़ों को लेकर अनसर्टेनिटी रहेगी जो आपको मानसिक तौर पर थोड़ा परेशान भी कर सकती है। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं दिन अच्छा है, लेकिन कब किससे क्या कहना है इस पे बहुत सोच विचार कीजिएगा। गलत समय पर गलत परिस्थितियों में की गई बात कार्यक्षेत्र में आज बहुत महंगी पड़ सकती है। बिजनेस के हिसाब से दिन अच्छा है, यात्रा करनी पड़ सकती है लेकिन दिन अच्छा है। ट्रांसपोर्ट से संबंधित कुछ काम है या फिर हॉस्पिटैलिटी से संबंधित कुछ काम है तो दिन अच्छा है। लव लाइफ पे चलते हैं। ऐसा दिख रहा है कि समय के साथ आप अपने रिलेशनशिप में कुछ बदलाव नहीं ला पाए हैं, इसके कारण कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं। थोड़ा बदलाव लाने का प्रयास कीजिए। वैवाहिक जीवन आज का अच्छा है, कंपैटिबिलिटी अच्छी रहेगी, सब कुछ अच्छा दिख रहा है। स्टूडेंट्स से यही कहूँगा, थोड़े ओवर कॉन्फिडेंट हो गए हैं, अपने ओवर कॉन्फिडेंस पे काम कीजिएगा। कॉन्फिडेंस और ओवर कॉन्फिडेंस में हल्का सा ही फ़र्क होता है, लेकिन आप इस समय थोड़े ओवर कॉन्फिडेंट हैं। सेहत के हिसाब से कोई इन्फेक्शन तंग कर सकता है आपको। सर्वाष्टक के हिसाब से ग्यारहवां स्थान और नवा स्थान बहुत बली है, तो हो सकता है आज कोई आपको अच्छी न्यूज़ प्राप्त हो जाए अचानक से। शुभ अंक है आपका वन, शुभ कलर है आपका ब्लू और भाग्य प्रतिशत है 65%। चलते हैं कुंभ यानी कि एक्वेरियस की तरफ। थोड़ा तनावपूर्ण स्थिति रहेगी क्योंकि रिसेंटली बहुत कुछ कर रहे हैं, बहुत कुछ चल रहा है लाइफ में, जिसके कारण थोड़ा सा आज तनाव में रहेंगे, जिसका एक अफेक्ट आपके लाइफ के हर चीज़ पर पड़ने वाला है। थोड़ा तनाव कम करने का प्रयास कीजिए, कुछ नयापन लाने की कोशिश कीजिए। कोई अपॉर्चुनिटी यदि हाथ से निकल गई थी रिसेंटली तो उसके बारे में ज़्यादा मत सोचिए, क्योंकि अपॉर्चुनिटीज़ आती रहती है, समय बदलता रहता है, ज्योतिष के हिसाब से भी दशा बदलती रहती है, गोचर बदलता रहता है। तो यदि कुछ अच्छा हाथ से निकल गया है तो उसके बारे में ज़्यादा सीरियस मत हो जाइए। ऐसा दिख रहा है कि रिसेंटली लोगों से ज़्यादा कनेक्ट नहीं कर पा रहे, थोड़ा अकेला रहना चाहते हैं, थोड़ा संन्यास के बारे में आपका मन ज़्यादा जा रहा है, स्पेशली जिनकी एज 50 से अबव हो चुकी है। थोड़ा सा संन्यास के प्रति आपका ध्यान आकर्षित हो रहा है। मैं गलत नहीं कहूँगा, लेकिन अभी ऐसा समय आपका चल ही रहा है कि आप इन चीज़ों की तरफ आकर्षित होंगे, तो थोड़ा सा धैर्य रखिए कोई बड़ा निर्णय लेने से पहले। इन्वेस्टमेंट के लिए दिन ठीक ठाक है, कर सकते हैं इन्वेस्टमेंट, लेकिन बड़ी इन्वेस्टमेंट मत कीजिएगा। ऐसा दिख रहा है कि आप चाह रहे हैं कि लोग आपको समझें, लेकिन कोई आपको ढंग से नहीं समझ पा रहा, इसके कारण भी थोड़ा तनाव में आप आजकल हैं। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं दिन अच्छा है, कंपटीशन ज़्यादा रहेगा लेकिन आप अच्छी तरह से हर कंपटीशन को फेस कर लेंगे। बिजनेस के हिसाब से दिन अच्छा है, आपकी बुद्धिमत्ता का प्रयोग करके आप कुछ बहुत अच्छा अर्जित कर पाएंगे। लव लाइफ पे चलते हैं, रिलेशनशिप की बात करें तो दिन अच्छा है, थोड़ा अपने पार्टनर को कॉम्प्लीमेंट कीजिएगा आज, उससे दिन और अच्छा जाएगा। वैवाहिक जीवन के हिसाब से अत्यंत शुभ दिन है, स्टेबल दिन है। जो स्टेबिलिटी पिछले कुछ दिनों से नहीं नज़र आ रही थी वैवाहिक जीवन में, वो स्टेबिलिटी वापस आ सकती है। स्टूडेंट्स के लिए आज ग्रुप स्टडीज़ का दिन है, ग्रुप स्टडीज़ पे फोकस कीजिएगा। सेहत के हिसाब से आंखों से संबंधित रोग और हार्मोनल डिसऑर्डर्स आपको तंग कर सकते हैं। सर्वाष्टक के हिसाब से आठवां स्थान और दसवां स्थान अत्यंत बली है। करियर में कोई बड़ा निर्णय लेने से पहले थोड़ा सोच लीजिएगा। शुभ अंक है आपका दो, शुभ कलर है ब्राउन और भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी परसेंट। अब चलते हैं पाइसेस यानी कि मीन की तरफ। आपके लिए आज का दिन ठीक ठाक दिख रहा है। मैं कहूँगा थोड़ा नकारात्मकता से निकलने का प्रयास कीजिए। अपने आप ही ज़्यादा सोच सोच कर, ज़्यादा इमोशनल होकर, ओवर थिंक कर कर, ओवर एनालाइज कर कर पिछले कुछ दिनों से अपने आप को नकारात्मक कर लिया है। आज का दिन है उस नकारात्मकता से निकलने का। पूजा पाठ कीजिए, स्पिरिचुअलिटी की तरफ जाइए, मेडिटेशन कीजिए या कुछ ऐसा कीजिए जिससे थोड़ा सा ध्यान आपका बढ़ जाए। फिजिकल सेहत थोड़ी आज बेटर होती हुई दिख रही है। कुछ भी बात किसी से करनी है तो एकदम अथॉरिटी के साथ कीजिएगा, वरना आपकी बात को कोई सीरियसली नहीं लेगा। आज कुछ भी काम कर रहे हैं उसके बारे में ज़्यादा किसी से ओपिनियंस मत लीजिएगा, क्योंकि शायद आपके काम में या जो काम आप करते हैं उसके बारे में किसी को बहुत ज़्यादा नॉलेज नहीं होगी। तो अपने ऊपर भरोसा रखकर अपना काम करते जाइए, किसी की ओपिनियंस ज़्यादा मत सुनिएगा। इन्वेस्टमेंट के हिसाब से आज का दिन बहुत अच्छा नहीं कहूँगा, तो ज़्यादा इन्वेस्टमेंट के बारे में मत सोचिएगा। दिन के अंतिम भाग में भी ऐसा दिख रहा है थोड़े इमोशनल हो जाएंगे और यही दिख रहा है कि पिछले कुछ दिनों से, दो तीन दिन से, क्योंकि केतु का प्रभाव था तो शायद ओवर थिंक कर रहे थे, कॉन्फिडेंस कम हो गया था। इन चीज़ों को थोड़ा सा अपने आप से दूर रखने का कोशिश कीजिएगा। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं दिन अच्छा है, स्पेशली एजुकेशन से संबंधित कुछ जॉब है आपकी तो दिन काफ़ी अच्छा रहेगा। बिजनेस के हिसाब से बहुत अच्छा दिन है, कुछ काम जो अटक रहे थे बिजनेस में वो आज पूरे हो सकते हैं, अच्छा दिन है।
लव लाइफ पे चलते हैं। जो लोग रिलेशनशिप में हैं, ऐसा दिख रहा है कि इमोशनल कनेक्शन बहुत कम हो गया है। आपके एक्सपेक्टेशंस कुछ और हैं, उनके कुछ और हैं, इसके कारण कंपैटिबिलिटी के इश्यूज हैं। वैवाहिक जीवन के हिसाब से बहुत अच्छा दिन नहीं है, क्योंकि आपके द्वारा किया गया मजाक भी बहुत आज सीरियस हो सकता है। तो ज़्यादा मजाक मत कीजिएगा, ज़्यादा कटाक्ष के शब्द मत बोलिएगा। स्टूडेंट से यही कहूँगा कि थोड़ा अपने दोस्तों से और रोमांस से ध्यान हटाने की कोशिश कीजिए और पढ़ाई पर पूरा फोकस कीजिए, क्योंकि ऐसा दिख रहा है कि ध्यान बहुत भटक रहा है। सेहत के हिसाब से कफ रोग, चेस्ट संबंधित रोग और एंग्जाइटी डिसऑर्डर्स तंग कर सकते हैं। सर्वाष्टक के हिसाब से सातवां स्थान और नवा स्थान अत्यंत बली है। बिजनेस में प्रोग्रेस कर सकते हैं। शुभ अंक है आपका सात, शुभ कलर है आपका वाइट, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। आज का उपाय आपके लिए यह है कि आपको दुर्गा जी का ध्यान करते हुए उनको दो घी के दिए अर्पण करने हैं और दुर्गा चालीसा, लक्ष्मी चालीसा का दो दो बार पाठ करना है। साथ ही में दुर्गा माता को लाल फूल अर्पण करें और किसी मिष्ठान का भोग लगाएं। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।